दोस्तों नमस्कार, इस चैनल में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों आज के इस video में हम बात करेंगे कि wedding album की templete sheets हम किस तरह से तैयार कर सकते हैं, वो भी हम photoshop 7 के अंदर। आप कोई भी photoshop के अंदर wedding album की शीट तैयार कर सकते हैं आसानी से। जैसे अब हमारे पास क्या है, एक 18-12 की हमारे पास एल्बम शीट है, उसकी हम wedding album की जो templete sheet है तैयार करने सीखेंगे। तो दोस्तों video शुरू होने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस चैनल पे आपके लिए काफ़ी सारी अच्छी वीडियो उपलब्ध हैं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिलते रही, तो इसके भी बेल आइकन आप दबाते रहिए। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले हम नई फाइल लेंगे, कंट्रोल एन करके। यहाँ से इंचेस के अंदर आप कोई भी साइज़ इसके अंदर ले सकते हो। मैं 18-12 के एल्बम का साइज़ ले रहा हूँ। रेजोल्यूशन इसका 240 रखेंगे, ओके करेंगे यहाँ से। अब हम पहले इसके अंदर कोई भी कलर दे सकते हैं यहाँ से, और कलर में से कोई भी आप कलर चूज कर सकते हो। एडिट में जाएंगे और फिल करेंगे, ओके करेंगे। ये हमने कलर इसके अंदर फिल कर दिया। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, डिज़ाइन करेंगे। कोई भी डिज़ाइन आप इस तरह से कर सकते हो। जैसे मैं राउंड का शेप इस तरह से बना रहा हूँ, कंट्रोल शिफ्ट एन करके ओके कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं कलर चूज़ कर रहा हूँ कोई भी, ये इसके अंदर मैंने कलर भर दिया। कलर भरने के लिए एडिट में जाके फिल कर दो, या आप शिफ्ट दबा के बैक स्पेस एक साथ दबाएंगे तो ये कलर इसके अंदर फिल हो जाएगा। शिफ्ट और बैक स्पेस दबाया हमने, ये कलर हमने फिल कर दिया। इस तरह से एक हमने इस तरह से शेप बना ली। इसकी एल्ट करके कॉपी कर लेंगे, एल्ट दबाएंगे माउस तो इसकी कॉपी कर लेंगे। अब इस टूल के अंदर जाएंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसका कलर हम कोई और चूज़ कर लेंगे और शिफ्ट और बैक स्पेस से इसके अंदर कलर हम भर देंगे। ये दो कलर हमारे पास आ चुके हैं। अब इसको हम थोड़ा सा फिक्का करेंगे। फिक्का करने के लिए नंबर की इसमें 3 नंबर की दबा देंगे हमें। इसमें भी नंबर की से हम 3 नंबर की या 4 नंबर की दबा देंगे। जैसे हमने इसके अंदर कोई भी की दबा दी, जैसे मान लें 7-8 कोई भी दबा दी अपने, क्योंकि हमें ये जो डिज़ाइन है बीच का, ये हमें डिज़ाइन दिखना चाहिए इसमें। अब इस लेयर को हम राइट क्लिक से सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल ई करेंगे, इस तरह से आपस में जुड़ जाएगी। अब हम इस टूल में जाएंगे, जो ये सिलेक्शन का टूल है इसमें जाएंगे और यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये इतना सेलेक्ट हो जाएगा। कंट्रोल, आप कंट्रोल एक्स करेंगे, यानी अब कट हो गया यहाँ से। इसको हम डिलीट कर देंगे। एल्ट और डबल एल दबाएंगे, एल्ट और एल एल, तो ये यहाँ से डिलीट हो जाएगा। ओके, और जो आपने कट किया था कंट्रोल we से इसको पेस्ट कर लिया। अब हमारे पास ये डिज़ाइन आ गया। इसको 9 की दबाएंगे तो ये पूरी तरीके से सही हो जाएगा। आप इसके अंदर कलर फिल कर सकते हो कोई भी, और इस तरह से हमने इसको रोटेट कर लिया। अब हमारे पास एक डिज़ाइन आ गया इस तरह से।
अब इसके अंदर हम कॉपी कर लेंगे इसकी कंट्रोल जे करके इस तरह से, और यहाँ पे लेके आके इसको लेयर में जाके लेयर स्टाइल और ग्रेडियंट ओवरले, यहाँ से आप कोई भी इसके अंदर ग्रेडियंट दे सकते हो। ओके कर दिया हमने। इसको इसके पीछे लेके जाएंगे कंट्रोल और बैक स्पेस से और कंट्रोल और लेफ्ट ब्रैकेट से। हमने कंट्रोल और लेफ्ट ब्रैकेट दबाया तो ये पीछे चला गया इसके। इस तरह से शेप हमारे पास आ गई। और अब इन दोनों को आपस में जोड़ देंगे, एफ सेवन की दबाएंगे और लेयर वन को यहाँ से क्लिक करके जोड़ देंगे कंट्रोल ई करके। और अब इसकी एक कॉपी कर लेंगे हम, कंट्रोल टी करके इसको थोड़ा बड़ा कर लेंगे इस तरह से, और एल्ट दबा के इसकी इस तरह से कॉपी कर लेंगे। आप कॉपी करने के बाद क्या करेंगे, हम इस तरह से एक शेप तैयार करेंगे। सिलेक्शन के टूल में जाके इस तरह से हमने एक शेप तैयार कर ली। कंट्रोल शिफ्ट एन करेंगे, ओके, नई लेयर लेने के लिए। और यहाँ से कलर आप कोई भी चूज़ कर लीजिए और शिफ्ट और बैक स्पेस इसके अंदर फिल कर दिया हमने। इस तरह से कर लिया हमने। इसको कंट्रोल जे दबाएंगे और कंट्रोल टी करके इस तरह से बड़ा कर लेंगे। लेयर में जाएंगे, लेयर स्टाइल और ग्रेडियंट ओवरले, आप कोई भी ग्रेडियंट इसके अंदर दे सकते हो। और कंट्रोल और लेफ्ट ब्रैकेट से इसके पीछे लेके जाएंगे ये शेप, इसको हम एडजस्ट कर देंगे और अब इन दोनों को आपस में जोड़ देंगे। ये है लेयर वन कॉपी और वन, इस तरह से ये लेयर आपस में हम जोड़ दी इस तरह से। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर यहाँ पे इसको यहाँ ले आए और इसको यहाँ ले आए, इन दोनों को इस तरह से, और इस तरह से इस टूल के अंदर जाके इस तरह से एक डिज़ाइन बना लेंगे यहाँ पे। इसको इतना सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल शिफ्ट एन करेंगे, यहाँ से आप इसके अंदर कोई भी कलर देके शिफ्ट और बैक स्पेस से इस तरह से सेलेक्ट कर लेंगे। इस तरह से हमने शेप बना ली। ये भी फिल्टर में जाएंगे, ब्लर और मोशन ब्लर, ये हमने इसके अंदर मोशन ब्लर दे दिया। फिल्टर, डिस्टोर्ट, ट्रिविल, इस तरह से कोई भी हमने ट्रिविल इसके अंदर दे दिया। कंट्रोल टी करके इस तरह से इसको बड़ा कर लिया हमने और यहाँ से इसको यहाँ तक ले आए। इस तरह से हमने एक शेप इस तरह से बना दी हमने। इस तरह इसको थोड़ा नीचे लेके आएंगे और यहाँ पे ले आएंगे और इसको भी थोड़ा नीचे ले आएंगे यहाँ पे इस तरह से। ये हमने इस तरह से डिज़ाइन बना लिया इसका। ये यहाँ पे शिफ्ट कर दिया।
इस तरह से हमारे पास ये शेप बन के तैयार हो गई है। अब इसके अंदर कंट्रोल शिफ्ट ई कर दिया हमने, कंट्रोल ए कंट्रोल एक्स इसको कट कर लिया हमने और अपने इस शीट को हमने 12x36 की शीट बनाएंगे, छत्तीस और बारह, ये 12x36 की शीट होगी। इसके अंदर पेस्ट कर देंगे कंट्रोल we से, इसको हम यहाँ ले आएंगे और इसकी कॉपी कर लेंगे कंट्रोल जे करके इस तरह से और कंट्रोल टी करके फ्लिप हॉरिजॉन्टल इसको कर देंगे हम। इस तरह से हमारे पास ये शेप इस तरह से तैयार हो गई और ये हमारी शीट तैयार हो गई, डिजाइन जो भी है। अब इसके अंदर फ़ोटो ऐड करेंगे। लेयर वन को सेलेक्ट कर लिया, इसमें फ़ोटो हमने डाल दी इस तरह से। इसके अंदर भी कोई फ़ोटो आप डाल सकते हो। ये हमने किस तरह से किया, ये हमने लेयर तीन को इस तरह सेलेक्ट करके शिफ्ट और ऊपर का जो बटन है यानी यहाँ से ये ल्यूमिनोसिटी कर दिया, ये जो हमने ये जो दिख रहा है ना यहाँ से ल्यूमिनोसिटी कर दिया है, नॉर्मल की बजाय हमने यहाँ से ल्यूमिनोसिटी कर दिया इस तरह से। अब कोई और फोटो लेके आएंगे यहाँ से, जैसे ये फोटो है, इसके अंदर हम फोटो यहाँ पे सेलेक्ट करके इस फोटो को कंट्रोल शिफ्ट और वी से इस तरह से फोटो को हम ले आएंगे इस तरह से। वही हमने नॉर्मल के बजाय ल्यूमिनोसिटी कर देंगे और नंबर की से तीन नंबर की दबा दिया तो ये इसके अंदर थोड़ी मिक्स हो जाएगी इस तरह से। यहाँ से इसको मैंने इस तरह से फेड कर दिया और कोई और फोटो लेके आएंगे। यहाँ इसके अंदर भी फ़ोटो ऐड कर देंगे हम। ये जो शेप है इसके अंदर भी फ़ोटो हमने ऐड कर दी। आप अपने हिसाब से कोई भी फ़ोटो इनके अंदर रख सकते हो। मैं आपको समझाने के लिए डेमो टाइप में फ़ोटो रख रहा हूँ। और यहाँ जो सेलेक्ट करके इस तरह से एक फ़ोटो यहाँ भी हमने रख दी इस तरह से। ये हमने एल्बम की शीट इस तरह से डिजाइन कर ली।
ये हमने क्या किया है, अपनी खुद की ये templete sheet बना के इसमें एल्बम हमने डिजाइन की है। तो दोस्तों इस तरह से आप कोई भी एल्बम की शीट इस तरह से डिजाइन कर सकते हैं अपनी एल्बम के लिए। तो दोस्तों इस video में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए टेक केयर।